नमस्कार, हम लोग प्राकृतिक खेती करते हैं। खुद पचपन एकड़ में फार्म हाउस है और उसमें हम लोग अपना खाद भी बनाते हैं, पेस्टिसाइड बनाते हैं। पालेकर मेथड में जीवामृत, घनामृत, घन जीवामृत और नीमास्त्र, अग्निअस्त्र, ब्रह्मास्त्र, इस प्रकार के बहुत सारा तत्व बनाते हैं और अपने खेती में, खेत में उपयोग करते हैं। और इसको बना के लोगों को हम लोग बेचते भी हैं, इस प्रकार किसानों को हम लोग देते हैं पैकेट करके। और आप लोग इसको अपना गमला में, घर में उपयोग कर सकते हैं। अगर आप अपने किचन गार्डन बनाए हैं, किचन गार्डन में भी उपयोग करिए, ताकि आपके घर में जो अन्न मिले, सब्जी मिले, वो शुद्ध मिले, बिना रासायनिक जहर वाला, जहर मुक्त अन्न आपको मिले। जैसे खाएँगे अन्न ऐसा होगा मन। और साथ में जो हमारा कृषि आईटीआई है और दो साल का ट्रेनिंग कोर्स है, फार्म हाउस मैनेजमेंट भी है पाँच साल का ट्रेनिंग कोर्स, किचन गार्डन का भी एक महीना का ट्रेनिंग कोर्स है, जिसका लक्ष्य है कि एक साल में एक लड़का के मेहनत से एक एकड़ ज़मीन में साल में एक लाख से दस लाख कैसे रोज़गार करें, उस हेतु हम लोग ये प्रशिक्षण देते हैं। और इस हेतु ये खाद का भी मार्केट में लोगों तक पहुँचे, लोग इसका उपयोग करें, इसका हम लोग प्रयासरत रहते हैं। और आप लोग जिनको भी ये खाद चाहिए हम लोग आप तक पहुँचा सकते हैं। और हमारे पास आज टनों खाद है और किसानों को हम लोग देते हैं और ख़ुद अपने ज़मीन में भी प्रयोग करते हैं। और इतना पावरफुल खाद है कि एक एकड़ ज़मीन में एक क्विंटल खाद काफ़ी है, बहुत उपयोगी है। और इसमें ज़मीन का जो अल्कली पावर है, अल्कली गुण है, उसको बढ़ाने वाला ये खाद है, प्राकृतिक खाद है। और केंचुआओं या वॉर्म्स के मात्रा भी आपके ज़मीन में बढ़ते हैं, जिससे आपका ज़मीन का स्वास्थ्य, मिट्टी का स्वास्थ्य बहुत सही रहता है। जैसे हम लोग बोलते हैं कि अग्निहोत्र अग्निहोत्र करने से आपका ज़मीन का स्वास्थ्य अच्छा रहता है, इसी प्रकार ये खाद का उपयोग भी बहुत आवश्यक, बहुत उपयोगी है। आप अपने ज़मीन पे इस खाद को उपयोग कर सकते हैं ताकि आपको बच्चों को जहर मुक्त भोजन मिले और आपके किचन गार्डन में एक बूंद भी रासायनिक खाद ना गिरे, वो आपके ज़मीन में एक बूंद भी रासायनिक खाद ना गिरे, ताकि आपका भूमि स्वस्थ रहे और आपका शरीर स्वस्थ रहे और आपके बच्चों का शरीर स्वस्थ रहे। आज क्योंकि ज़मीन में urea, phosphate, Gromor, nitrate, टिक ट्वेंटी, डी गैमेक्सिन, थीमेट वगैरह वगैरह, डीएपी, इस प्रकार एनपीके सारे डाले जा रहे हैं, जिससे वो मिट्टी में स्टोर होके फिर मिट्टी से आपके भोजन में और हमारे पानी में, हमारे शरीर में ये आ जाते हैं, हमारे बच्चों के शरीर में आ जाते हैं, जिससे कई प्रकार के लोगों को आज रोग हो रहा है, जिसका कारण आज आपको पता होगा पंजाब से मुंबई तरफ कैंसर एक्सप्रेस भी चलना चालू हो गया। तो हम लोग अगर देश को बचाना चाहते हैं, संस्कृति को बचाना चाहते हैं, हमारे बच्चों के स्वास्थ्य बचाना चाहते हैं, हमारे ज़मीन के स्वास्थ्य बचाना चाहते हैं, गौ माता को रक्षा करना चाहते हैं, तो ज़रूर हम लोग प्राकृतिक खेत, प्राकृतिक खाद्यान्न उत्पन्न करें और हमारे देश का, हमारे परिवार का, हमारे बच्चों का स्वास्थ्य को मजबूत बनाएं। और यही ऑर्गेनिक प्राकृतिक खाद से उपजा हुआ सब्जी और खाद्यान्न हमारे गुरुकुल में भी बच्चों को देते हैं ताकि हमारे बच्चे शक्तिवान, बुद्धिवान, ज्ञानवान, मेधावी, ओजस्वी, तेजस्वी, वीरजस्वी, महाप्रतापी, परम प्रेमी, आत्मद्रष्टा, ब्रह्मद्रष्टा हों। और हमारे बच्चे अच्छे अन्न खा के मेहनती होते हैं, बुद्धिमान होते हैं, ज्ञानवान होते हैं, हनुमान, कदरदान और स्वाभिमान होते हैं। और अगर आपका बच्चे आपके घर में रहेगा और ये कुरकुरे, अंकल चिप्स वगैरह खाएगा और fast food, chowmein, Manchurian, hot dog, burger, pizza खाएगा तो वो नेचुरली बॉयलर मुर्गा, जर्सी गाय हो जाएगा। और इसीलिए हम लोग गुरुकुल खोले और आ, सारे बच्चों को अपने पास रख के उनको ऑर्गेनिक प्राकृतिक भोजन कराते हैं। तो इस ये इस प्रकार के खाद आपको चाहिए तो आप ज़रूर हमसे संपर्क करें और हमारा कॉन्टैक्ट नंबर है nine nine three eight seven two seven four one eight. धन्यवाद, नमस्कार, आप हमें सुनें।